नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S K agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि लहसुन के अंदर कंद बनते समय हमें कौन सी गलती नहीं करनी है। यहाँ पर कुछ बातें मैं आप सभी के साथ में शेयर करूँगा। इन बातों का आपको अवश्य ध्यान रखना है अपनी लहसुन की खेती में, वरना आप बहुत पछताओगे। पछताओगे कैसे? क्योंकि अगर ये गलतियाँ जो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, अगर वो आपने कर दी अपनी फसल में, तो यहाँ पर आपको जो है नुकसान ये उठाना पड़ेगा कि आपका लहसुन जो है वो अच्छा नहीं बनेगा, मजबूत नहीं बनेगा, उसका जो पर्दा है वो डाउन रह जाएगा। तो यहाँ पर कुल मिलाकर आपको जो है घाटा पड़ सकता है। तो इस वीडियो को ना पूरा ज़रूर देखना और चैनल पर नए आए हो तो नीचे लाल अक्षरों में सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि आगे भी आपको खेती से जुड़ी वीडियो समय समय पर देखने को मिलती रहे। तो किसान भाइयों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे उससे पहले यहाँ पर एक जानकारी है आप सभी के लिए कि हमारी एक एप्लीकेशन है अपना किसान। अपना किसान एप्लीकेशन किसान भाइयों खेती के लिए बनाई गई बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। इसके अंदर आपको नीमच मंडी के भाव डेली अपडेट के साथ जानने को मिलेंगे और भी पोषक तत्वों की जानकारी, फसलों को जो जो चाहिए उन सभी की जानकारी इस एप्लीकेशन के अंदर मौजूद है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है और कमेंट बॉक्स के यहाँ पर भी मौजूद है, तो कहीं से भी आप इसे एक बार Download ज़रूर करें। तो किसान भाइयों, अब आ जाते हैं हम अपने असली मुद्दे पर और बात करेंगे कि लहसुन में कंद बनते समय कौन सी गलती नहीं करनी है, या यूँ कहें कि कौन-कौन सी सावधानियाँ हमको जो है रखनी होती हैं। तो देखिए किसान भाइयों, सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि हमारी जो लहसुन की फसल होती है, कंद बनते समय उसमें ज़्यादा नमी की आवश्यकता पड़ती है। क्योंकि देखिए ये जो फरवरी महीना होता है और मार्च का महीना होता है, और मार्च के महीने में तो हालांकि लहसुन आना शुरू हो जाती है, लेकिन आधी जनवरी के बाद जो फरवरी का जो पूरा महीना होता है, इसमें क्या होता है कि धीरे-धीरे तापमान बढ़ने लग जाता है, वातावरण गर्म होने लग जाता है, क्योंकि बड़े दिन शुरू हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है कि पौधे के ऊपर पूरे दिन पर ज़्यादा धूप गिरती है। तो यहाँ पर इस समय ज़मीन में पर्याप्त नमी होना आवश्यक है। अगर ज़मीन में पर्याप्त नमी आप नहीं रखोगे तो आपका लहसुन का जो कंद है ना, वो अच्छी तरीके से विकसित नहीं हो पाएगा, वो पूरा अपना फुलाव नहीं ले पाएगा। तो आपको करना क्या होता है इस समय कि इस समय आपको अपनी लहसुन में ज़मीन में पर्याप्त नमी रखना है। बस ये एक काम तो आपको कम्प्लीटली कर ही लेना है। पर्याप्त नमी अगर आप रखोगे तो लहसुन का जो कंद है उस नमी के अंदर अच्छा फुलाव लेता है। अगर आपने ज़्यादा दिनों तक अपनी फसल को पानी ना लगाया और तो उससे नतीजा ये आएगा कि ऊपर से जो तापमान गिर रहा है ज़्यादा, तो लहसुन के पत्ते भी पीले पड़ जाएंगे, लहसुन के मतलब सूखना शुरू हो जाएगी, नीचे से ज़मीन हार्ड हो जाती है, तो कंद का विकास रुक जाता है। तो यहाँ पर दोनों टाइप से नुकसान हो जाता है।
धूप की वजह से पत्ते पीले पड़ जाते हैं और ज़मीन सूखने की वजह से लहसुन के कंद का विकास रुक जाता है। तो आपको क्या करना है कि आपको पानी लगाते रहना है। जैसे ही ऊपर की जो मिट्टी होती है, जहाँ पर कंद बन बन रहा होता है, ऊपर की दो इंच की मिट्टी में ही कंद बनता है, तो वो मिट्टी अगर जैसे ही सूखने लगती है, उसकी नमी ख़त्म होने लगती है, तुरंत आप अपनी फसल को जो है पानी लगा दीजिए। इससे ज़मीन तो नरम रहेगी, लहसुन का कंद आप देखोगे कि अच्छा विकास करेगा। और यहाँ पर एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जिन किसान भाइयों के जो लहसुन की खेती है वो लाल ज़मीन में या हल्की ज़मीन में जो किसान भाई लहसुन की खेती करते हैं, वो किसान भाई यहाँ पर महत्वपूर्ण तौर पर ध्यान रखें कि अपनी फसल को जल्दी जल्दी पानी लगाए, क्योंकि जो काली मिट्टी आती है, जो बगैर पत्थर वाली मिट्टी आती है, वो ज़्यादा दिनों तक नरम रहती है और उसमें लहसुन की खेती भी आप अच्छे से कर पाते हो। लेकिन बहुत सारे किसान भाइयों के पास वो ज़मीन नहीं है काली मिट्टी वगैरह, तो जो लाल मिट्टी में और हल्की मिट्टी में जो किसान भाई लहसुन की खेती करते हैं, जैसे आप इस लहसुन को देख रहे हैं, ये मेरी खुद की लहसुन है और ये लाल मिट्टी में ही है। आप देखिए यहाँ पर ये लाल मिट्टी है, काली मिट्टी नहीं है। तो ये हर 10 12 15 दिन में सूख जाती है। तो जैसे ही सूखती है मैं अपनी फसल को पानी लगा देता हूँ। तो पानी की वजह से ही ये फसल जो है यहाँ पर खड़ी हुई है। अगर इसको ज़रा सा भी अगर पानी को लेट कर दिया जाए तो फसल जो है पूरी तरीके से सूख जाती है। तो आपको भी ये ध्यान रखना है कि अगर हल्की ज़मीन है तो जैसे ही मिट्टी सूखे पानी लगा दीजिए, और अगर काली मिट्टी है तो फिर उस हिसाब से पानी लगाइए, क्योंकि काली मिट्टी में आप 20-25 दिन आराम से निकाल सकते हो, लेकिन लाल मिट्टी में नहीं निकाल पाओगे, तो उसमें जल्दी जल्दी पानी की आवश्यकता पड़ती है। और किसान भाइयों, इस समय जो है ना, जब कंद का विकास आधा हो जाता है और आधे से ज़्यादा कंद का विकास हो रहा होता है, उस टाइम पर ज़्यादातर किसी भी प्रकार के पोषक तत्वों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उस समय पर केवल फसल को नमी की आवश्यकता पड़ती है। जितनी ज़्यादा आप अपनी फसल में नमी रखोगे उतना ही आप अच्छे से कंद का विकास कर पाओगे। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ एक छोटी सी जानकारी थी आप सभी के लिए, आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।